हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. Thumbnail देख के समझ ही गए होंगे कि मैंने आज किस टॉपिक को चुना है। बहुत सारी ऐसी लेडीज़ हैं जिनको पीरियड्स में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं, तो उनके लिए मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है घरेलू उपचार। तो वहाँ पर आप अपने पीरियड्स को रेगुलराइज करने के लिए बहुत सारे ऐसे मेथड हैं जिसका आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके पीरियड्स रेगुलर हो जाएंगे। लेकिन आज बात करेंगे कि आपके पीरियड के पहले दिन आपको किस तरह की ब्लीडिंग होती है। आपको पहले हल्का ब्लड आता है, उसके बाद हेवी होता है। अगर इस तरह की कंडीशन है तो ये बिल्कुल ही नॉर्मल कंडीशन है। और अगर आपके Menstruation का जो ब्लड का जो ड्यूरेशन होता है वो अगर तीन से पाँच दिन है तो दैट इज़ एब्सोल्युटली ओके. इसमें आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस समय ऐसा ही होता है। लेकिन अगर आपको पीरियड आने के दो दिन तीन दिन पहले आपको पिंक सा अगर आपको लिक्विड डिस्चार्ज होता है या फिर एकदम वाटरी डिस्चार्ज होता है, कभी ऐसा लगेगा कि आपको थोड़ा सा पानी का रिसाव हो गया, उसके बाद से दो तीन दिन के बाद से रुकते रुकते करके दो तीन दिन के बाद से पीरियड स्टार्ट होते हैं और वो भी हार्डली दो दिन या तीन दिन या फिर कभी-कभी तो बहुत सारी महिलाओं को एक से दो दिन तक ही पीरियड रहते हैं। तो क्या ये नॉर्मल है? तो उसके लिए मैं बता दूं कि जी नहीं, ये नॉर्मल नहीं है। अगर आपको इस तरह के डिस्चार्ज अगर आपको दिख रहे हैं, पिंक सा द्रव दिख रहा है थोड़ा सा और बहुत ही आपको कंफर्टेबल आप नहीं हैं, जिस तरह से आपकी पहले पीरियड्स आती थी वो अब इस तरह की नहीं है, तो मे बी आपको कुछ hormonal issues है। तो ऐसे केस में आपको अपनी गायनी से मिलना चाहिए। आप आपकी गायनी आपको अच्छे से आपके जितने भी Hormone के टेस्ट हैं वो सारे आपको प्रिस्क्राइब कर देंगे। आपके हार्मोन्स में अगर कुछ गड़बड़ी होगी लाइक एल एच या एफ एस एच या बहुत सारे ऐसे Hormone होते हैं, अगर उनके ऊपर उतार चढ़ाव होगा तो इस तरह की प्रॉब्लम देखी जाती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपको फेस होती है तो आप अपनी गायनी से ज़रूर मिलिए। टेस्ट की रिपोर्ट आपके हाथ में होगी तो बहुत सारी चीज़ें एक बार क्लियर हो जाएंगी। बहुत सारी महिलाएं जिनको इस तरह की प्रॉब्लम आती है उनको कंसेप्शन में भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती हैं, क्योंकि इस समय पीरियड्स आपकी बिल्कुल इरेगुलर है, तो इरेगुलर है तो इस केस में आपकी ओवुलेशन का पता लगाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो ऐसे केस में आप अपनी गायनी से ज़रूर मिलिए। गायनी आपको कुछ ऐसे मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर देंगे जो कि आपके hormone imbalance के लिए काफ़ी ज़्यादा सहायक होती हैं। और अगर एक बार आपकी Hormone अच्छी हो जाएगी उसके बाद आपके पीरियड भी रेगुलर टाइम पे आएंगे और आपका कंसेप्शन भी आसानी से होता जाएगा। तो इसलिए मैं आपको यही सलाह दूंगी कि आप अपनी गायनी से मिलिए। और साथ ही साथ बहुत ही ज़रूरी चीज़ जिसके ऊपर बहुत लोग ध्यान नहीं देते हैं, आपको हेल्दी लाइफस्टाइल ज़रूर अपनी चा-, अपनानी चाहिए। अगर आप हेल्दी रहेगा तो आपके जो पीरियड्स की भी जो प्रॉब्लम है वो भी जाती रहेगी। अच्छी डाइट लीजिए, एक्सरसाइज करिए, योगा के कुछ ऐसे पोस्चर्स होते हैं जो कि आपके मेंसेस को रेगुलराइज करने में हेल्प करते हैं, तो उन सब का सहारा ज़रूर लीजिए। और हाँ, last but not the least, आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। जितना ज़्यादा आप स्ट्रेस से दूर रहिएगा उतना आपके कंसेप्शन में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा।
और हाँ, मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम है twins my world care, वहाँ पर भी विजिट करना मत भूलिए। Thank you so much for watching twins my world.